ये टॉपिक काफ़ी सेंसिटिव है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी नहीं मिलती है ऑनलाइन और लोगों को इसके बारे में बात करना पसंद भी नहीं आता है। लेकिन मिस्टेक मत कीजिए, इसके पीछे भी काफ़ी साइंस है। अगर आपका gas बहुत बनता है, मतलब आपको वॉल्यूम का प्रॉब्लम है, आपकी शरीर बहुत gas बना रही है। मैं आपको छोटे से टिप्स शेयर करूंगा जिससे आप बॉडी में कम gas बना सकते हो। अगर आपका gas से बहुत बास आता है, it means कि शायद आपका प्रॉब्लम फूड का है या बैक्टीरिया का है। और मैं आपको छोटे से टिप्स बोलूँगा आपकी डाइट में जो आप इंप्लीमेंट कर सकते हो जिससे आपका gas में बास कम आए। मैं जो इन्फॉर्मेशन आज शेयर करने वाला हूँ ये हमारे ऑब्जर्वेशन से आया है। हमने पिछले एक साल में चार हज़ार पेशेंट से भी ज़्यादा स्टडी किए हैं ये डेटा निकालने के लिए। हमारे हिसाब से चार मेजर कैटेगरी है फार्ट्स के, जो शॉर्ट एंड स्मेली रहता है, short and not smelly, long and smelly, long and not smelly. ये चारों अलग कैटेगरी से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है आपकी बॉडी के बारे में, स्पेसिफिकली कि आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम कहाँ वीक है और कहाँ हम इम्प्रूव कर सकते हैं। चालू करते हैं शॉर्ट एंड स्मेली के साथ। सी 98% ऑफ gas जो आपकी बॉडी बनाती है उसमें स्मेल नहीं आना चाहिए। तो अगर थोड़ा सा स्मेल आ रहा है और कभी-कभी आ रहा है, it is very likely कि ये आपके खाने के साथ रिलेटेड है। यहाँ नॉर्मली तीन कल्प्रिट रहते हैं, एक है एलियम वेजिटेबल्स, एक है क्रूसिफरस वेजिटेबल्स और एक है एक्सेस प्रोटीन। मैंने पहले दो के एग्जाम्पल्स आपके स्क्रीन के सामने रखे हैं। एलियम और क्रूसिफरस वेजिटेबल्स में काफ़ी सल्फर रहता है। ये सल्फर आपकी बॉडी में जाके हाइड्रोजन सल्फाइड बन जाता है। हाइड्रोजन सल्फाइड में स्मेल होता है, इसको हम रॉटन स्मेल बोलते हैं, जो खाना बाहर रखते हैं बहुत टाइम के लिए या जो अंडे बास मारते हैं, वैसा स्मेल रहता है। हाइड्रोजन सल्फाइड की वजह से आपका gas शायद स्मेल कर रहा है। एक्सेस प्रोटीन भी सिमिलर तरीके से स्मेल क्रिएट करता है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप जितना भी प्रोटीन खाओ सब कुछ पचाओ। जो प्रोटीन आप नहीं पचा पा रहे हो वो प्रोटीन आपकी बॉडी में अमोनिया बन जाती है। अमोनिया का स्मेल रहता है यूरिन की तरह या स्वेट की तरह, मतलब पसीने की तरह। ये अमोनिया जब भी आपकी बॉडी यूरिन से नहीं निकाल पाती, शायद आप पानी काफ़ी नहीं पी रहे हो, ये आपके gas से निकलता है और ये स्मेल क्रिएट करता है। सो, अगर आपको शॉर्ट एंड स्मेली फार्ट्स का स्मेल कम करना है, ट्राई टू कंट्रोल और लिमिट these vegetables and ingredients. ये चीज़ें पे थोड़ा ध्यान रखिए और नोटिस कीजिए कि आपके फार्ट्स या आपका gas में कितना फ़र्क पड़ता है।
मूव करते शॉर्ट एंड नॉट स्मेली पे। ये नॉर्मल है। एवरीबडी फार्ट्स, सबका gas पास होता है और जब नहीं स्मेल होता it is completely normal, ये नेचुरल प्रोसेस है। लेकिन अगर आपकी फ्रीक्वेंसी बहुत बढ़ गई है, मतलब it has become a nuisance आपके लिए, तो शायद ये gas की वजह से नहीं है, शायद ये हवा की वजह से है। खाते समय शायद आप ज़्यादा हवा अंदर ले रहे हो खाने के साथ और यही हवा निकल रहा है fart के ज़रिए। मैं कुछ एग्जाम्पल्स देता हूँ। शायद आप सॉफ्ट ड्रिंक्स ले रहे हो या सोडा ले रहे हो जिसमें ऑलरेडी एयर बबल्स बहुत है। शायद आप आपका पानी गल्प कर रहे हो, मतलब पानी भी ले रहे हो, हवा भी ले रहे हो, सिप सिप करके नहीं ले रहे हो। शायद खाने के वक्त बहुत जल्दी खा रहे हो या बात और लोगों के साथ करके खा रहे हो। ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ हवा एक्स्ट्रा आपके शरीर में आ जा रहा है और वही आप पास कर रहे हो। जस्ट ये एरियाज पे आप थोड़ा सा फोकस कीजिए और नोटिस कीजिए कि आपका fart, स्पेशली जो शॉर्ट एंड नॉट स्मेली है, उसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है कि नहीं। आते हैं नाउ लॉन्ग एंड स्मेली. आप यकीन नहीं करोगे, आपकी बॉडी जो खाना डाइजेस्ट नहीं कर सकती वो कितना gas बनाती है। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। सिर्फ 30 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स अगर आपकी बॉडी नहीं डाइजेस्ट कर पाती, आप नियरली इतना gas बनाते हो कि एक पूरा सीएनजी का सिलेंडर फिल हो जाए। ये gas को कहीं तो निकलना चाहिए। यही gas लॉन्ग fart के जरिए निकलता है। कौन सा ऐसा खाना है जो आप नहीं पचा पा रहे हो? लिस्ट लंबी है, लेकिन चार फूड ग्रुप बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ। पहला वाला है लैक्टोज। लैक्टोज नॉर्मली एक शुगर है जो दूध में मिलती है। हमारी बॉडी लैक्टोज आसानी से नहीं पचा सकती, वो बन जाता है gas और रिजल्ट होता है fart में। अगर आपने थोड़ा सा दूध पिया, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम, लेकिन एक या दो ग्लास चालू कर दिया पीना, आपका gas बढ़ना चालू हो जाएगा। लैक्टोज बंद करिए, gas प्रोडक्शन कम हो जाएगा। दूसरा है फ्रुक्टोज। फ्रुक्टोज आपको नॉर्मली फ्रूट्स में मिलते हैं। फ्रुक्टोज वही नाम है उसका। फ्रूट्स में एक या दो होल फ्रूट्स खाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब हम जूस बनाते हैं तो तीन चार फ्रूट चले जाते हैं एक ग्लास में। इसको हम एक्सेस बोलते हैं। इतना फ्रुक्टोज शायद आपकी बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर पाए। यही फ्रुक्टोज आपकी शरीर gas में कन्वर्ट करती है और रिजल्ट होता है farting में। तीसरा, और ये शायद सबसे बड़ा कारण है, रेजिस्टेंट स्टार्च। यहाँ दो फूड ग्रुप्स है, चावल और आलू, राइस एंड पोटैटो। जब भी राइस और पोटैटो आप ठंडा करके खाते हो, उसमें रेजिस्टेंट स्टार्च की मात्रा बहुत बढ़ जाती है। रेजिस्टेंट स्टार्च आपकी बॉडी नहीं पचा सकती, रिजल्ट होता है बहुत gas बनना। This is what you need to reduce. या तो आप ये राइस और पोटैटो गर्म करके खाइए या ठंडा खाइए ही मत, और नोटिस कीजिए कि कितना ज़्यादा फर्क पड़ता है आपकी बॉडी की gas पे।
और चौथा which is again interesting is sugar alcohol sugar alcohol घर पे नहीं बनता, हम यूज़ भी नहीं करते, लेकिन बाहर से जब खाना लाते तो अलग अलग टाइप के शुगर अल्कोहल ऑलरेडी रहते हैं प्रोडक्ट में। मैंने ये स्क्रीन पे एक लिस्ट दिया है आपके लिए। ये इंग्रेडिएंट्स बने हैं सिर्फ मुंह में स्वाद डालने के लिए। पेट इसको डाइजेस्ट नहीं कर पाता, डाइजेस्ट नहीं कर पाता तो बन जाता है gas, gas बन जाता है तो स्टार्ट होती है दिक्कत farting की। तो जितना हो सके ट्राई कीजिए कि ये शुगर अल्कोहल की लिस्ट आप आपके खाने में से निकाल ही दीजिए, या जितना हो सके बाहर का खाना कम कर दीजिए, और नोटिस कीजिए कि आपका farting या पादने का प्रॉब्लम में कितना फ़र्क पड़ता है। मैं लास्ट आता हूँ फार्ट्स जो है लॉन्ग एंड नॉट स्मेली. कभी कभी आपका पेट पूरा दिन भर फूला रहता है। इट डजेंट मैटर कि आपने खाना कब खाया है, सुबह भी फूला रहता है, खाने के बाद भी फूला रहता है, रात को भी फूला रहता है। ये प्रॉब्लम खाने से रिलेटेड ही नहीं है, ये प्रॉब्लम बैक्टीरिया से रिलेटेड है। जब भी बैक्टीरिया का ओवरग्रोथ हो जाता है तभी जो भी खाना खाते हो वो पचता ही नहीं है। सैलेड भी खाओगे तो भी gas बनेगा। ये कंट्रोल करने के लिए अनफॉर्चुनेटली कोई आसान तरीका नहीं है। पहले आपको बैक्टीरिया को निकालना है, फिर गट का हीलिंग करना है, और फाइनली आपको आपकी पूरी सिस्टम को रिस्टोर करनी है कि वो बैक्टीरिया वापस अंदर ना आ जाए। ये प्रोसेस काफ़ी लंबा है, दो तीन हफ्ते नहीं, दो तीन महीने लग सकते हैं। और यहाँ मैं रेकमेंड करता हूँ कि आप एक एक्सपीरियंस प्रैक्टिशनर के साथ काम कीजिए वन ऑन वन। अगर आप हमारे एक्सपर्ट के साथ बात करना चाहते हो तो मैंने नंबर नीचे शेयर किया है, feel free to WhatsApp us और हमारी एक्सपर्ट भी आपको गाइड करेंगे। जैसे मैंने बोला, farting पे ऑनलाइन बहुत लिटरेचर नहीं है। मैंने जो आज शेयर किया आपके साथ is a result of our years of experience and observation चार हज़ार से भी ज़्यादा पेशेंट पे। मैं चाहता हूँ कि आप ये छोटे छोटे टिप्स अपनाइए और चेक कीजिए कि क्या आपको फ़र्क पड़ते हैं।